हेलो दोस्तों, welcome to exam cracker jagdish। दोस्तों दोस्तों मैं आ, क्या बोलते हैं उसको white board पे आ, नहीं करवा सका क्वेश्चन क्योंकि टाइम उसमें ज़्यादा लगता था, तो मैंने ये शीट्स वाला जो सिस्टम है ये मैंने अपनाया हुआ है। I hope आपको ये पसंद आएगा, ताकि हम थोड़े टाइम में ढेर सारी वीडियो हम कर सके, ठीक है, ताकि हमारे जो लेक्चर है वो थोड़ा लंबा हो सके और क्वेश्चन हम ढेर सारे डिस्कस कर सके। तो ये है percentage. मुझे किसी ने बोला था कि आप थोड़ा स्लो हैं, जल्दी जल्दी पढ़ाइए, तो ओके। तो दोस्तों ये वाला लेक्चर मैं आपके लिए लेके आया हूँ percentage वाला। इसके बाद जो हम करेंगे वो होगा हमारे पास इलेक्शन वाले क्वेश्चन कुछ, ठीक है। दोस्तों video देखने से पहले आप लोगों को आई बटन जो होता है ना उसको चेक करना चाहिए, और डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक करना कि मैंने वहाँ पे क्या लिखा है, क्योंकि ढेर सारी जो एक्स्ट्रा इन्फो होती है वो मैक्सिमम डिस्क्रिप्शन में ही होती है, ठीक है। इसके रिलेटेड जो भी टॉपिक है मैंने पहले भी बनाए हुए हैं, आप प्ले लिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ढेर सारे लेक्चर मिल जाएंगे। ओके गाइस, तो ये बात हम देखते हैं। कहता है कि when 20% of a number is added to 20 the result is the number itself, find the number. सबसे पहले आपको ट्रांसलेशन करना आनी चाहिए क्वेश्चन की, तो आप कर सकते हो। कहता है when 20% of a number, देखो जैसा उसने बोला हम वैसा ही करेंगे। 20%, परसेंट का मतलब 100, ठीक है। 20% of means multiply a number, हम उस नंबर को क्या लेट करते हैं, उसको हम लेट करते हैं जैसे p, ठीक है, मैं अपने से अज्यूम कर रहा हूं। और is added to, वो किस पे एडेड हो रहा है, 20 के साथ। तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ रहा है, इक्वल टू रिजल्ट क्या आ रहा है, नंबर इटसेल्फ, यही नंबर दोबारा आ रहा है। तो ये बोल रहा है कि अगर हम 20% ऑफ ए नंबर, एक, एक नंबर का अगर हम 20% ले और उसको ऐड करें 20 के साथ, तो हमारे पास क्या आता है, result is the number itself, वही नंबर दोबारा वापस आता है। तो कर लो गाइस इसको, टू फाइव या टेन, तो यहाँ पे क्या आया one point five P plus twenty equal to P. Okay, यहां से आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, five P plus hundred equal to P equal to P plus hundred equal to P, और ये फाइव डिवाइड में है, ठीक है, ठीक है, वो वहां जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। ओके गाइस, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, P plus hundred equal to five P. Okay, हमें पी की वैल्यू निकालनी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखो हंड्रेड को यहीं पे रहने दो, हंड्रेड को यहीं पे रहने दो और पी को उस साइड ले जाओ, इस पी को उस साइड ले जाओ, तो क्या आएगा फाइव पी माइनस पी, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा hundred equal to four P, और जहां से हमारे पास पी क्या आएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या होगा ट्वेंटी फाइव। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, hundred equal to four P है ना, और यहाँ से पी की वैल्यू क्या आएगी हंड्रेड अपान फोर।
ओके दोस्तों, तो यहाँ पे आंसर क्या है हमारे पास, 25। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वाला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन कहता है कि if after spending 40% of his income Kapil saves rupees 150 then his income is. देखिए हुआ क्या है, अ, देखिए आफ्टर स्पेंडिंग 40% ऑफ इनकम क्या होता है, उसने अप-, अपनी इनकम में से, उसने अपनी इनकम में से 40% जो इनकम थी वो खर्च कर दी। तो उसके बाद जो उसने सेव किया, उसके बाद जो उसके पास पैसा बचा वो क्या है, 150। देखिए कहने का म-, क्या मतलब है, सिंपल से बताता हूँ। हमें उसकी इनकम निकालनी है, निकालनी है। लेट करते हैं उसकी इनकम कितनी है मेरे पास, एक्स है, एक्स रुपीस है। इसी रुपीस में से उसने क्या किया है, खर्च किया है उसने माइनस 40%, क्या किया है, 40% ऑफ हिज इनकम। इनकम कितनी लिखी है मैंने, एक्स, तो यहाँ पे एक्स लीजिए। और कितना पैसा बचा उसके पास, 150। टोटल में से उसने 40% खर्च कर दिया। उसने अपनी इनकम में से, ये उसकी इनकम है, इनकम में से उसने 40% जो था, ठीक है, 40% ऑफ इनकम का ही करेगा ना वो, एक्स्ट्रा तो नहीं करेगा वो, 40% वो करेगा अपनी इनकम में से। तो जब उसने टोटल मनी में से 40% जो था वो खर्च किया, तो माइनस किया, खर्च किया, तो उसके पास सेविंग कितनी हुई, उसके पास सेव्स कितना, मतलब कितना उसने पैसा सेव किया, 150। और जहां से अब हमारे लिए इजी हो जाएगा ये x minus forty upon hundred multiply by x, ठीक है, परसेंटेज का लगता है 100 इक्वल टू 150। ओके गाइस, तो जहां से हम क्या करेंगे, ओके रहने दो, x minus forty x upon hundred equal to one five zero, और इसका हम ले लेंगे एलसीएम, जहाँ पे 100 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और जहाँ भी 100 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। आप चाहे तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। 100 एक्स माइनस फोर्टी एक्स और जहाँ पे 100 और 100 100 हो जाएगा इक्वल टू 150। तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, 100 में से फोर्टी एक्स निकाला, हंड्रेड एक्स में से फोर्टी एक्स निकाला, तो हमारे पास बचेगा sixty x upon hundred equal to one five zero. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या आएगा, अब सिक्सटी एक्स तो ऐसे रहेगा equal to one five zero multiply by ये जो 100 था इक्वल टू के उस साइड जाएगा तो क्या बन जाएगा, अब मल्टीप्लाई में आ जाएगा, ठीक है। ओके, तो एक्स इक्वल टू क्या वैल्यू होगी, 150 multiply by 100 divided by 60। Okay guys, जे और जे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मेरे पास क्या है लास्ट में, one five multiply by hundred upon six. तो यहाँ से कर लो उसको, थ्री फाइव जा फिफ्टी और थ्री टू जा थ्री टू जा सिक्स, फाइव जीरो है ना, तो मेरे पास बचेगा five multiply by five zero, तो फाइव फाइव जो twenty five, two five zero answer आएगा मेरे पास। क्या आएगा? टू फाइव जीरो। उसका जो इनकम थी वो क्या थी? टू फाइव जीरो। आप चाहे तो कर सकते हैं, कर लो यहाँ पे आप ना, ये ट्वेंटी फाइव जीरो वैल्यू है ना, यहाँ पे ड्रा करना, देखना ये बराबर आएगा। ओके गाइस, तो देखते हैं गाइस नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ओके, कहते हैं कि एक इंसान है, उसकी सैलरी कितनी इंक्रीज हो रही है? Five percent. His new salary is rupees two five two, what was his previous salary. Same यहाँ पे हो रहा है। देखिए अगर आपकी इनकम, मैं लेट करता हूँ एक्स है, क्या है आपकी इनकम, क्या है? एक्स है। A man salary increase by five percent. देखिए अगर आपकी इनकम, मैं, मैं ऐसे बोलता हूँ, अगर आपकी इनकम सौ रुपया है, क्या है, सौ रुपया थी पहले, फिर ये कहता है कि पाँच परसेंट क्या हो रही है आपकी, इंक्रीज हो रही है। क्या पाँच परसेंट, मतलब कि फाइव परसेंट किसका इंक्रीज हो रहा है, देख लो फाइव परसेंट किसका इंक्रीज हो रहा है, जो आपकी रियल इनकम थी, फाइव परसेंट ऑफ हंड्रेड, ठीक है ना, तो फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड हो जाएगा, तो आपकी इनकम कितनी इंक्रीज हुई है, फाइव। पहले तो आपकी हंड्रेड थी ना, पहले आपकी इनकम जो थी वो हंड्रेड थी, अब कितनी इंक्रीज हो गई है, फाइव परसेंट इंक्रीज, मतलब पाँच रुपये और ऐड हो गया, तो आपके पास कितनी इनकम है, वन जीरो फाइव। ओके दोस्तों, तो मैंने क्या बोला, एक सौ जो पाँच है वो आपकी क्या होगी, न्यू, ठीक है, आपकी जो न्यू सैलरी होगी। ओके गाइस, तो जहां पे सेम कंसेप्ट इस्तेमाल हुआ है, a man, man salary increase by five percent if his new salary is rupees two five two. उसके बाद उसको न्यू सैलरी कितनी मिल रही है जी, देखो एक सौ पाँच है ना, उसकी कितनी है two five two. But was his previous salary, उसकी प्रीवियस सैलरी क्या थी, देखिए गाइस हमें ये वाली सैलरी निकालनी है। देखिए क्या है, a man salary increase by, हम करते हैं कि प्रीवियस सैलरी क्या थी उसकी, एक्स थी, ये क्या है उसकी प्रीवियस। ओके गाइस, ये है प्रीवियस सैलरी। तो हुआ क्या है, इसी एक्स प्लस इंक्रीमेंट हुआ, कितना हुआ है, फाइव परसेंट ऑफ एक्स, ठीक है। तो जी इसको टोटल कितनी इनकम मिल रही है, two five two, two five two. I hope आपको समझ आ रही होगी गाइस। अगर आपको इस क्वेश्चन को दोबारा किसी, मतलब कि मैं बोल रहा हूँ बेसिक समझना है बड़े अच्छे से और अच्छे से, तो आप मेरी, अ, जो क्या बोलते हैं उसको, अ, मैं बोल रहा हूँ, अ, प्ले लिस्ट, हाँ प्ले लिस्ट जरूर चेक करना, ठीक है। वहाँ पे डेढ़ सा टॉपिक है, अप्रॉक्सीमेट थर्टी मिनट फोर्टी मिनट इतनी मिनट की वो वीडियो है, तो आप लोग वहाँ से अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। मैं जहाँ भी आपको बड़े अच्छे से समझा रहा हूँ, किसी को समझ ना आए तो कमेंट बॉक्स में कर सकता है, ठीक है वो। ओके, तो यहाँ से क्या आएगा मेरे पास, x plus five upon hundred, percentage क्या लगता है हंड्रेड, और x equal to two five two, जहाँ पे हम सेम एलसीएम लेंगे हंड्रेड और हंड्रेड लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे पास क्या आएगा, hundred x upon hundred plus five x upon hundred equal to two five two. तो यहाँ से क्या है, हंड्रेड हम एक बार लिखेंगे यहाँ पे हंड्रेड, और यहाँ पे क्या आएगा मेरे पास one zero zero x plus five x equal to two five two, जहाँ पे आ जाएगा मेरे पास वन जीरो फाइव एक्स, है ना, one zero five x okay upon hundred equal to two five two zero, two five two है सिर्फ, जीरो नहीं है सॉरी ओके। तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, one zero five x equal to two five two multiply by hundred upon one zero five. तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए, फाइव टू जा टेन और फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी। ओके गाइस, उसके बाद हमारे पास क्या बचा, x equal to two five two multiply by twenty upon twenty one. देखिए पाँच दो सात और दो नौ, इनको प्लस करके क्या आ रहा है, नौ आ रहा है। तो इसका मतलब ये थ्री के टेबल में आ, आ, आ जाता है, ठीक है, सारा ये थ्री के टेबल में डिवाइड हो जाता है। देखिए कर लेते हैं, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और वन कैरी ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। तो मेरे पास क्या आया, eighty four multiply by twenty upon seven और सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टी और हमारे लास्ट में क्या आया, वन टू मल्टीप्लाई बाई ट्वेंटी और टू फोर जीरो आंसर आया हमारे पास। क्या आया, टू फोर जीरो। ये देखिए टू फोर जीरो इसका आंसर है गाइस। देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। ओके गाइस, तो ये वाला क्वेश्चन देखिए, a boy gets seventy percent of the total marks, मतलब कि एक बंदे को सत्तर प्रतिशत क्या मिल रहे हैं, नंबर मिल रहे हैं, ठीक है, जैसे आपको एग्जाम में मिलते हैं। उसने चार एग्जाम दिए, क्या ही गेव फोर एग्जाम दिए, ठीक है, और total marks of each exam, मतलब कि हर एक सब्जेक्ट का कितना, आ, मैं सब्जेक्ट यहाँ पे नहीं दिए, एग्जाम दिया, ठीक है, तो हर एक सब्जेक्ट का या फिर एग्जाम का कितना मार्क्स का है, हंड्रेड मार्क्स है, ठीक है, मतलब हंड्रेड में से एक सब्जेक्ट कितने मार्क्स का है, हंड्रेड में से, और उसको कितने आ, मिले हुए हैं जो मार्क्स हैं, eighty one, sixty six and sixty six marks in three exam, ठीक है, उसको इतने मार्क्स मिले हैं, eighty one, sixty six, eighty one, sixty six और सिक्सटी सिक्स। लेकिन उसे दिए कितने एग्जाम है, फोर एग्जाम। कितने एग्जाम दिए उसने, फोर एग्जाम दिए हुए हैं, जहां पे लिखा होगा ही गेव फोर एग्जाम, ठीक है, उसने कितने एग्जाम दिए, फोर एग्जाम दिए टोटल।
लेकिन जहां देखिए एक सब्जेक्ट का मार्क्स जो है वो मिसिंग है, वही हमें निकालना है। कहता है ना find the score of his fourth exam, और उसको हमें पता है उसको कितने परसेंट मिले हैं, सेवेंटी परसेंट। सिंपल सी बात बताता हूँ, देखिए सबसे पहले हम प्रतिशत कैसे निकालते हैं। देखिए एटी वन हम ये करते हैं ना प्लस सिक्सटी सिक्स, जो टोटल मार्क्स होंगे ना उसके प्लस सिक्सटी सिक्स प्लस फोर्थ जो सब्जेक्ट था उसके हमें मार्क्स नहीं दिए, तो मैं उसको लेट करता हूँ पी, ठीक है, एक्स कर लो या पी कर लो, अपान टोटल मार्क्स कितने हैं, देखो हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, कितने मार्क्स का, हंड्रेड मार्क्स का। तो जब आपकी फाइनल मार्क्स जो शीट होगी वो बनेगी तो आपको किस में से मिलेंगे, फोर हंड्रेड में से, है ना, क्योंकि एक सब्जेक्ट हंड्रेड का है और फोर सब्जेक्ट कितने नंबर के होंगे, फोर हंड्रेड के। और इसकी हम प्रतिशत कैसे निकालते हैं, मल्टीप्लाई हंड्रेड करते हैं ना, तो यही तो प्रतिशत आती है ना, परसेंटेज तभी हम निकालते हैं ना। ये देखिए हम एज सच और किसी के पाँच सौ में से ढाई सौ नंबर है, है ना, परसेंटेज कैसे निकालते हैं, मल्टीप्लाई हंड्रेड करते हैं ना हम लोग, आपको ये पता होगा परसेंटेज कैसे निकालते हैं, ठीक है, परसेंटेज ऐसे निकालते हैं ना, टोटल में से जितने नंबर आए हैं और नीचे जो टोटल मार्क्स होंगे वही मैंने लिखा हुआ है। जो टू फाइव जीरो क्या है, प्लस किया हुआ है हर एक सब्जेक्ट को, और जहाँ पे इंडिविजुअली हमें सब्जेक्ट दिए हुए हैं तो हमें खुद से इनको प्लस करना है, और हमें परसेंटेज तो दी हुई है यहाँ पे, कितनी दी है, सत्तर। ओके गाइस, यहाँ पे सत्तर दी हुई है। और ये मैंने याद रखना, यहाँ पे कई लोग क्या करते हैं हंड्रेड लिखते ही नहीं है, हंड्रेड लिखना जरूरी है, और तभी जाके यहाँ पे सेवेंटी परसेंट आएगा, क्योंकि ये फार्मूला लगा के ही हमारे पास सेवेंटी परसेंट क्या आया, हमारे पास आंसर आया। परसेंट में ऐसे यहाँ पे नहीं लिखेंगे अभी, ओके। तो इसको अब हम करते हैं सॉल्व। तो ये देखिए ये और ये कैंसिल हो जाएगा, और हमारे पास क्या आएगा, eighty one plus sixty six plus sixty six plus P equal to क्या आएगा, सेवन जीरो, इस फोर को उस साइड ले लो, मल्टीप्लाई बाई फोर, और इनको कर लो प्लस सबको, एटी वन और सिक्स सिक्स कितना होता है, one four seven plus sixty six plus P, ये पी है, ठीक, इक्वल टू टू एट जीरो, और इसको मैं क्या कर लेता हूँ, प्लस कर लेते हैं इसको भी, सिक्सटी सिक्स कितना है, two one three, two one three plus P equal to two eight zero. मुझे ये वाला सब्जेक्ट निकालना है ना, पी इक्वल टू क्या आएगा, टू एट जीरो, जो प्लस का था इक्वल टू के उस जाएगा तो माइनस का टू वन थ्री कर लो उसको, टू एट जीरो और टू वन थ्री, टेन में से थ्री निकाला सेवन, और यहाँ पे सेवन में से वन निकाला सिक्स, सिक्सटी सेवन। तो जो उसका फोर्थ सब्जेक्ट था उसमें इसको कितने नंबर आए हैं, सिक्सटी सेवन। देखते हैं गाइस नेक्स्ट वाला क्वेश्चन।
ओके दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए अपनी स्क्रीन पर कहता है कि एक बंदा है जो कितने रुपए कमाता है, पाँच सौ रुपये, और खर्च कितना करता है, एक्सपेंडिचर मतलब खर्च करता है वो कितना, टू सेवन जीरो, और मुझे एक्सपेंडिचर percentage निकालनी है। देखिए कैसे निकालना है, सिंपल सा है। वो कितने पैसे उसके पास, टोटल पाँच सौ, पाँच सौ में से कितना खर्चा कर रहा है वो, टू सेवन जीरो। तो इसका मुझे क्या प्रतिशत निकालना है, तो मुझे करना पड़ेगा सिंपल हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यही तो percentage है ना, कैंसिल कर दो उसको, ये कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास क्या बचेगा, टू सेवन जीरो अपान फाइव। तो इसको कैंसिल आउट कर दो, चाहे जहाँ तो आप ऐसे करके डिवाइड कर सकते हो, two seven zero divided by five, ठीक है ना। जिनको कट करना नहीं आता है तो इस तरह से करें, जो क्वोशेंट आएगा वही आंसर होगा। तो मैं फाइव वन जा फाइव, देखिए फाइव फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव और टू कैरी और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो हमारे पास क्या आया फिफ्टी फोर प्रतिशत, ठीक है, percentage हमारा क्या होगा, आंसर होगा। तो हमारे पास फिफ्टी फोर प्रतिशत यहाँ पे आंसर है। देखते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन गाइस। ओके गाइस, तो ये वाला क्वेश्चन देखिए, आ, कुछ इसको हम करेंगे शॉर्ट ट्रिक, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक या tips आप समझ सकते हैं। आ, पहले आपको देखना है क्वेश्चन किस प्रकार का है। कहते हैं population of a town is increase from इतने में से one three three five seven five to one three eight nine one eight, ठीक है, तो कुछ नंबर दिए हुए हैं, ठीक है, इतनी वो इंक्रीज हुए हैं, ठीक है, पहले वो इतनी थी उसके बाद वो इतनी हो गई है। The percentage increase in the population निकालना है। तो देखिए गाइस, हमारे पास percentage इंक्रीज पॉपुलेशन का फार्मूला बताता हूँ मैं आपको। Percentage increase in population, increase in population, in population, ठीक है, पॉपुलेशन, इसका फार्मूला क्या होता है गाइस मैं बताता हूँ। Population equal to total increment, क्या बोलते हैं, total increment, total increment upon हमारे पास population at first, at first और मल्टीप्लाई हंड्रेड, ये हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से। अब देखिए टोटल इंक्रीमेंट क्या होता है हमारे पास, टोटल इंक्रीमेंट बताता हूँ क्या होता है। टोटल इंक्रीमेंट होता है इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है, ठीक है, तो पहले क्या थी, old minus new, old minus new, ठीक है, N E W, new population, old minus new population. Okay guys, तो ओल्ड क्या थी यहाँ पे, न्यू माइनस ओल्ड बोल सकते हैं, ठीक है आप, न्यू माइनस ओल्ड, क्योंकि हमने इनका डिफरेंस लेना है। तो यहाँ पे क्या आएगा, new minus old. Okay guys, जो बड़ी वाली रकम होगी उसको हम पहले लिखते हैं। तो यहाँ पे ये वाला बड़ा है one three eight nine one eight और हमारा ये हो गया वन थ्री three five seven five. इनका हम डिफरेंस लेंगे क्या आएगा, आठ में से पाँच निकाला तो तीन आ जाएगा, वन कैरी लिया था यहाँ पे, दस में से सात निकाला तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, दस में से आठ में पाँच तीन, ग्यारह में से सात निकाले, ठीक है, ग्यारह में से सात निकाले तो हमारे पास बचेगा फोर। देन हमारे पास आठ में से पाँच निकाला तो तीन, ओके, तो आठ में से तीन निकाले तो फाइव, तो मेरे पास क्या आया फाइव। देखिए यहाँ पे क्या आया मेरे पास five three four three divided by population at first, the population increase from यहाँ से यहाँ तक हुई ना, तो जो पहले जो पॉपुलेशन थी वो क्या थी, ये वाली, क्या बोलते हैं, the population of a town is increase from इतने में से इतनी हुई है, तो पहले जो पॉपुलेशन थी वो क्या थी, वो हमारे पास one three three five seven five, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ one three three five seven five और मल्टीप्लाई कर देना इसको हमने हंड्रेड के साथ। ओके गाइस, तो इसको हम सॉल्व करते हैं। इसको कैसे सॉल्व करना है, आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, one three three five seven five divide कर लेते हैं हम लोग इसको, आ, क्या है मेरे पास five three four three. Okay guys, तो देखिए यहाँ पे ये वन के साथ तो नहीं जाएगा, टू के साथ कर लेते हैं इसको, five three four three two के साथ कर लेते हैं, क्या आता है थ्री टू जा सिक्स, फोर टू जा एट, थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन, हाँ तो one zero six eight six, ठीक है, टू के साथ जाएगा, थ्री के साथ जाएंगे तो ये इससे ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, तो इसको कर लो माइनस, क्या हुआ है सेवन में से सिक्स निकाला वन, पंद्रह में से आठ निकाला दस, पाँच, सात, आठ सात पंद्रह होता है ना, आठ दस सात आ गए यहाँ पे, और यहाँ से हमारे पास क्या बचा, टू में से सिक्स मतलब बारह में से छः निकाला छः, और टू में से जीरो निकाला two six seven one, two six seven one, और ऊपर में से कैरी क्या है यहाँ पे फाइव है। ओके, तो हम करते हैं फाइव थ्री फोर थ्री को करते हैं हम, देखो टू के साथ नहीं आएगा, थ्री के साथ नहीं आएगा, हम ट्राई करते हैं यहाँ पे फोर के साथ करते हैं, देखते हैं, जैसे फाइव फोर या ट्वेंटी नहीं होगा, फोर थ्री ट्वेल्व, फोर थ्री जा twelve one, sorry two one carry, four four जा सिक्सटीन और एक seventeen, seven one carry, four three जा ट्वेल्व और वन और thirteen, three one carry, five four जा ट्वेंटी और ट्वेंटी वन नहीं होगा, तो हमें जाना पड़ेगा इसको फाइव के साथ जाए, ठीक है ना, five three four three, five के साथ करते हैं हम इसको, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन कैरी, फाइव फोर जो ट्वेंटी और वन ट्वेंटी वन, तो वन टू कैरी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और sixteen seventeen, seven one carry, five five जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स, तो टू सिक्स सेवन Two six seven one five किसके साथ गया, ट्वेंटी फाइव के साथ। ओके गाइस, तो यहाँ पे क्या आएगा मेरे पास, ट्वेंटी फाइव। तो मेरे पास लास्ट में क्या बचेगा, यहाँ पे क्या बचेगा, हंड्रेड अपान ट्वेंटी फाइव। तो पच्चीस चौके सौ, फोर परसेंट क्या आया, फोर परसेंट यहाँ पे इंक्रीज हुई है, ठीक है। ये वाला इसका आंसर है। देखते हैं गाइस नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। तो दोस्तों, तो दोस्तों ये वाला क्वेश्चन देखिए, देखिए मैंने सेम क्वेश्चन मैंने Profit and loss पढ़ाया होगा, शायद आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहां पे आपको अच्छी तरह से और भी इसके जो हम, हम इस क्वेश्चन को अलग अलग प्रकार से कर सकते हैं, ठीक है। तो वहां से आप अलग मेथड सीख सकते हैं, लेकिन मैं जो आपको ये वाला करवाऊंगा वो क्या होगा, फार्मूला बेस होगा, ठीक है। सबसे पहले एक फार्मूला बताता हूं मैं आपको। मार्क्ड प्राइस, क्या मार्क्ड प्राइस, मार्क्ड प्राइस का फार्मूला होता है हंड्रेड अपान हंड्रेड माइनस, ठीक है, discount multiply by selling price, ये इसका फार्मूला होता है, ठीक है गाइस। आपको पता होगा मार्क्ड प्राइस क्या होता है। देखो आप गए शॉप में, कहाँ गए, शॉप में गए, जो भी शॉप है, ठीक है, आप लेट it be मैं मनवार नाम लिखता हूँ, जहाँ पे आप शॉप में गए और जहाँ पे क्या है हमारे पास, कुछ भी ये सामान है, क्या है ये एक सामान है, ओके गाइस, कुछ भी है ये हम, और दुकानदार क्या कहता है, कहता है कि इसमें क्या है, इसमें जैसे लिखो हंड्रेड रुपये की है ये, क्या ये मार्क्ड प्राइस है, क्या है मार्क्ड प्राइस, उसने लिखा हंड्रेड रुपीज और बोल रहा है कि डिस्काउंट कितना मिलेगा, फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद हमें कितना रुपया देना पड़ेगा, वो नाइन्टी फाइव शायद, आप देख लेना ऐसा, तो नाइन्टी फाइव रुपये मुझे देने पड़ेंगे। तो उसका मार्क्ड प्राइस क्या था, हंड्रेड था। उसके बाद जो उसका सेलिंग प्राइस है, इसको बोलते हैं सेलिंग प्राइस, क्या बोलते हैं सेलिंग प्राइस, और ये होता है मार्क्ड प्राइस। आई होप आपको समझ आ गया होगा। मार्क्ड प्राइस पर हम क्या देते हैं, डिस्काउंट देते हैं। डिस्काउंट, डिस्काउंट के बाद हमारे पास क्या आता है, एक सेलिंग प्राइस आता है, ठीक है, सेलिंग प्राइस। ओके, इतना ही मैंने और भी अच्छे तरीके से समझाया हुआ है प्रॉफिट और लॉस वाला जो चैप्टर है ना, ठीक है, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस और percentage एक साथ कभी कभी मिल जाते हैं, तो क्वेश्चन इनके मिक्सअप हुए हैं। तो आप लोग जो प्रॉफिट एंड लॉस या percentage को अच्छी तरह समझ सकते हैं। तो उन्होंने क्या करना है, मेरी जो प्ले लिस्ट है वहाँ पे चेक कर सकते हैं, वहाँ पे ढेर सारे मैथ के क्वेश्चन पड़े हुए हैं। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए, तो मार्क्ड प्राइस मुझे निकालना है, क्वेश्चन देख लेते हैं। कहता है discount of one two point five percent on the marked price of a table is allowed and the then the table is sold for four three seven five, the marked price of the table is, ठीक है। तो मुझे डिस्काउंट कितना दिया है, वन टू पॉइंट फाइव परसेंट, और मार्क्ड प्राइस ऑफ टेबल जो है वो मुझे निकालना है, और सोल्ड कितने रुपए में किया हुआ है, फोर थ्री सेवन फाइव, तो मार्क्ड प्राइस मुझे निकालना है। तो मार्क्ड प्राइस क्या आएगा, hundred upon hundred minus one two point five, है ना, यही दिया ना। देखो डिस्काउंट, डिस्काउंट उसने हमें क्या दिया है, वन टू पॉइंट फाइव, और मल्टीप्लाई हमारे पास सेलिंग प्राइस क्या है यहाँ पे, फोर थ्री सेवन फाइव। ओके, तो इसको सॉल्व कर लीजिए आप, हंड्रेड अपान इसको जब करेंगे तो टेन में से फाइव निकाला, फाइव कर लेते हैं यहाँ पे वन जीरो और one two point five point zero, दस में से पाँच निकाला पाँच पॉइंट नौ में से दोनों सात, आठ में से नौ में से एक निकाला आठ, तो एट्टी सेवन पॉइंट फाइव आया। क्या आया? Eighty seven point five. Okay, multiply by four three seven five. Okay guys, तो इसको हम सॉल्व जब करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, मैं बता देता हूँ डायरेक्ट आपको। फाइव वन टू, ओके फाइव, ये देखिए ये इसका आंसर आएगा। अब कैसे आया आंसर, ये आप लोगों को खुद ये सॉल्व करना चाहिए। इसको आप सॉल्व करोगे तो फाइव थाउजेंड ही आएगा। आप चाहे तो क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं गाइस। आप फाइव थाउजेंड पर क्या निकालो, देखो चलो मैं बता देता हूँ आपको। ट्वेल्व परसेंट है ना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है ना, डिस्काउंट दिया ना मार्केट प्राइस पे, मार्केट प्राइस यही है ना, मार्केट प्राइस तो यही है, इसको, इसको दे दो आप, डिस्काउंट दे दो उस पर, तो one two five upon ten multiply by, आप इसको सॉल्व करना, खुद ट्राई करना कि ये कैसे आया, नहीं तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि वीडियो ऑलमोस्ट बहुत लंबी हो गई है, ट्वेंटी फाइव मिनट की तो हो गई है शायद, तो इसीलिए गाइस आपको यहाँ तक समझ, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है तो आपने एज it करना है इसको, ठीक है, आपका मजे से इसका आंसर आ जाएगा। ओके गाइस, तो नेक्स्ट वाला देखते हैं। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा आज का, आप लोग इस क्वेश्चन को भी अच्छी तरह से समझ लेना। ओके गाइस, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग क्या हमें बताया हुआ है, आ, क्या बोलता है ये कि हमारे पास क्या है, इफ सिक्सटी परसेंट, क्या बोल रहा है ये, if sixty percent of student in a school are boys and the number, and the number, ये क्या घूम रहा है, the number of girls is nine seven two, how many boys are there in the, ओहो, तो यहाँ पे क्या बता रहा है, मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों आप, if sixty percent of the student in a school are boys and the number of girls in nine seven two, how many boys are there in the school. तो सबसे, सबसे पहली बात है, क्वेश्चन समझते हैं क्या है। क्वेश्चन कहता है कि अगर हमारे पास सात, सॉरी सिक्सटी परसेंट क्या है हमारे पास, जो स्कूल के जो बच्चे हैं उसमें से सिक्सटी परसेंट क्या है हमारे पास लड़के हैं, सिक्सटी परसेंट क्या है हमारे पास, सिक्सटी परसेंट क्या है हमारे पास बॉयज़ है, देन ये बोल रहा है कि and number of girls, number of girls दिया है, गर्ल्स कितनी है हमारे पास 972, तो मुझे निकालना है कि total how many boys are there, boys कितने हैं। देखो बॉयज़ इसमें परसेंटेज में दिए हैं और गर्ल्स इन्होंने नंबर में दिए हुए हैं, तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, बॉयज़ को भी नंबर में निकालना पड़ेगा। तो कैसे निकालना है देखिए गाइस, अगर मैं ये कर, कह दूं कि हमारे पास देखिए ये है टोटल स्टूडेंट, क्या है टोटल है जी, क्या है टोटल स्टूडेंट है, ठीक है। टोटल में से यहाँ पे हम ऐसे लिखते हैं, देखो देखिए दोस्तों आप sixty percent of the student, sixty percent of the student, student total कितने है एक्स है, सिक्सटी परसेंट ऑफ एक्स मैंने तभी लिखा है टोटल स्टूडेंट, क्वेश्चन में दिया भी है ना sixty percent of student in school, sixty percent of student है जी। क्या है बॉयज है, क्या है गाइस ये जी मेरे पास है बॉयज, गर्ल्स कितनी है हमारे पास फिर अगर सिक्सटी परसेंट ये है तो गर्ल्स कितनी है नाइन सेवन टू। देखिए गाइस यहाँ तक आपको पता चलेगा। देखिए इसका मतलब इन दोनों को अगर हम प्लस कर दूं, मैं इन दोनों को अगर मैं प्लस कर दूं तो मेरे पास टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट आ जाएंगे। ओके, तो एक्स की वैल्यू अगर आ गई तो मैं सिक्सटी परसेंट उस एक्स का निकालूंगा, मेरे पास आंसर आ जाएगा। करें इसको, okay, sixty percent of X plus nine seven two वो किसके बराबर आ रहा है, एक्स के बराबर आ रहा है टोटल नंबर स्टूडेंट। ये देखिए इनका आपस में रिलेशन है। ओके गाइस, तो यहां से क्या आएगा सिक्सटी परसेंट मतलब hundred x plus nine seven two equal to x. Okay guys, यहाँ पे देखिए हम क्या करते हैं सिक्सटी अपॉन हंड्रेड एक्स और इस माइनस एक्स को यहाँ पे लेके आते हैं माइनस एक्स। ओके, इसको रहने दो ऐसे, नहीं इसको नहीं करते हम ऐसे, हम यहीं पे सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है। ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो हमारे पास क्या आएगा six upon ten x plus nine seven two equal to x. Okay, तो टू थ्री जा सिक्स और टू फाइव जा ten, three upon five x plus nine seven two equal to x. यहाँ पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा फाइव और जहाँ पे आएगा three x plus five multiply by nine seven two equal to x आ जाएगा। यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं three x plus nine seven two और मल्टीप्लाई करना है इसको फाइव के साथ, फाइव टू जो टेन, जीरो वन कैरी, सेवन फाइव जो थर्टी फाइव और सिक्स सिक्स थ्री कैरी, नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव और थ्री फोर्टी फाइव और थ्री फोर्टी एट है ना, नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव और थ्री फोर्टी एट, ओके फोर एट सिक्स जीरो मेरे पास है, four eight six zero equal to x, इस फाइव को मैं वहीं पे ले जाता हूँ फाइव एक्स, तो फोर एट सिक्स जीरो यहाँ पे ऐसे रहेगा, फाइव एक्स माइनस थ्री एक्स लिख लेता हूँ मैं, ये थ्री एक्स वहाँ चला गया, four eight six zero equal to five में से थ्री निकाला टू एक्स, और जहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आएगी मेरे पास four eight six zero upon two, तो इसको मैं जब कैंसिल करूँगा तो टू टू जो फोर, टू फोर जो एट, टू थ्री जो सिक्स जीरो, टू फोर थ्री जीरो आया मेरे पास, क्या टू फोर थ्री जीरो, तो एक्स मेरे पास क्या है टू फोर थ्री जीरो। अब मैं इसको निकालूंगा sixty percent, sixty percent of two four three zero, ये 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 और कैंसिल हो जाएगा, तो टू फोर थ्री मल्टीप्लाई सिक्स कर लो, सिक्स थ्री जो एटीन, एट वन कैरी, सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी वन कैरी, ट्वेंटी फाइव, फाइव टू कैरी, सिक्स टू जो ट्वेल्व, बारह तेरह चौदह, one four five eight, one four five eight. Guys जैसे आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए, आपको ये अच्छी तरह से समझ अगर आ जाए तो मुझे बताना, नहीं तो मैं आपको दोबारा भी ये समझा सकता हूँ। ओके गाइस, तो शुक्रिया गाइस, थैंक यू, मिलते हैं बाद में। चैनल अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर कर देना video guys. Okay guys, bye bye.